आज देर रात साड़े दस बजे के लगभग साची रोल इस्थित पैट पूजा होटल के सामने बिजली विभाग गए सुप्री टेंडेट इंजिनियर संपूर्णा नंद शुकला को लोकायुक्त पुलीस भोपाल द्वारा 15,000 रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हतों गिरफतार किया है लोकायुक्त निरिक्षक रजनी तीवारी ने बताई कि फरियादी द्वारा विद्धू त्विभाग में वेहर हाउस के लिए ट्रस्फार्मर रिचार्जिंग की मजूरी के लिए 15,000 रुपए की रिश्वत की मांग की गई थी शिकायत के बाद नियमा अनुसार कारी वही की गई बाद में फरियादी द्वारा सुप्री टैंडेट इंजिनियर को 15,000 रुपए दिये गए तब ही लोकायुक्त ने उन्हें गिरफतार कर लिया उन पर कारी वही की जा रही है मिली जानकारी की अनुसार सुप्री टैंडेड इंजिनियर संपूर्णा नंशुकला जो साथ दिन पहले ही विदीशा इस्थान अंतरित होकर पदस्त हुए थे फिलहाल वे पेट पुजा होटल में ही रुके हुए थे गंजबासुदा थे मुकेश्च चत्रवादी की रिपोर्ट देखिए ऐसा है कि हमारे मानी सीम साथ इतने एमानदार है और हफते में दो बार विदीशा आते हैं इसके बावजूद भी उस दिले में अधिकारी कुछ-कुछ ऐसे आ जाते हैं बिरस्टाचार से नीचे बात नहीं करते हैं मेरा एक वेरहूस बंदा है जिसमें लाइट लगना थी और लाइट मैंने कानुनन सारी उप्चार रिखता हैं पूरी करके मैंने कानुनन लाइट लगवाई और पास हुई वो लेकिन उसकी चार्जिंग परमिशन विदीशा स होती है कोई भी ट्रांस फार्मर में बिजली दोड़ाने के लिए उसकी पर्मिशन की जर्वत पड़ती है उसके लिए मैं पिछले साथ रोज से चक्कल लगा रहा था लेकिन मुझे सिर्फ आश्वासन मिल रहे थे और फिर मैं ये नए ऐसी सावाए मैं ने इंसे निविदन क किया तो इनों ने मजे फिर दूसे दिन अपने आफिस में बुलाया अकेले में बोले के भाई देखो में राजगड़ में तीस हजार रुपे लेता था इस काम के तो मुझे पंद्रह हजार रुपे दे ना तो मैं कि असाब मेरा पूरा एक नमबर का काम है मैं पेशे क्यों दूँ तो कहला है फिर जाईए आप ये मुझे से थोड़े अच्छे भी नहीं बोले इनकी भाशा थोड़ी अबद्र टाइप की थी मैंने अपना परीशे भी दिया मैंने अमडी साब का भी बताया तो कहला है फिर आप एमडी साब के चले जाईए आपने किस तरीके शिका और दिया मैं फिर इनके पास आया पर ये मजसे मतलब जो उन्होंने फिर पेसे की मांगी फिर मैंने लोकाइक्ट में के सिट जम लोगेक करी फिर टीम आई फिर टीम आई तो ने बताया कि मैं सिरौन से लोट रहाऊं और होटल के बाहर मिलूँगा आप मुझे म्हाम मिल ज दो घंडे से आपका इंचादार कर रहा हूं तो कि हस्रें लगे फिर मैंने पेशे दिये जेब में रख लिए फिर लोका एक पास में खड़ी थी पूरी टीम उसे देखके इन्होंने अपने ड्राइवर को निकाल के दे दिये ड्राइवर करन नामें उसका विचारे उसको दे यह मामला यह है कि गंजबा सोदा छेतर के रहने वाले जफर कुराइशी जी इन्होंने चाउदा तारियों के एक एप्लिकेशन दिया था कि विदीशा में जो अपना मधे छेतर विद्यूत विद्रार कंपनी कार्याले के जो ऐसी है सुप्रेटेंडेंट इंजीनियर यह उनके वेर हाउस के लिए चार्जिंग पर्मीशन के लिए करने के लिए 15,000 रुपे की रिश्वत राशी की मांग कर रहे हैं उन्होंने शिकायद की थी एस पी लोकाइक महोदे को और इसका वेरिफेकेशन कर आए गया सत्यापन में जब यह जास है मतलब यह शिकायद सही पाई गई तो फिर आज दिनांग को इनका जो कारवाई की गई है इनके उपर 15,000 रुपे की रिश्वत राशी उन्होंने पेट पूजा होटल के सामने यह जफर को रैशी जी से लिए थी जैसे ही रिश्वत राशी लिए इनको रंगे हादों गिरफतार के लिए कारवाई यह कारवाई कप्रीट होगी यह बताना थोड़ा मुश्केल है लेकिन अलब दो घंटे तो भी अपमान के चलिए यह सुप्रेटेंडेंडर इंजिनियर है अधिछाण यंद्री विदिशा में आपके मदेच्छेत्र विद्यत्वित्वित्र कंपनी लिम्टेट के विदिशा है मतपुर आफस में नाम क्या है श्री संपूर्णा नांद शुकला जी हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे टेल आइपोन को दबाना बिलकुल भी ना भुले